हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? और आज की हमारी रेसिपी Mohanthal sweet. इसको बनाना बहुत ही इजी है और बहुत ही फटाफट बन जाती है, बहुत ही जल्दी से बन जाती है। तो रेसिपी स्टार्ट करने से पहले please subscribe my channel and press the bell icon. Thank you so much. तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं Mohanthal sweet. तो उसके लिए सबसे पहले मैंने तीन कप बेसन लिया है और इस बेसन में हम ऐड कर देंगे चार टेबल स्पून असली घी और चार टेबल स्पून दूध। और इसको अब हम करेंगे अच्छे से मिक्स, खूब ताकि इसको अच्छे से सब अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए इस तरह से। और इसको इस तरह से मिक्स करने में दो तीन मिनट लगेंगे। तो इसको अच्छे से मिक्स करें और उसके बाद इसको छान लें। तो ये बेसन हमारा तैयार हो गया है और अब हम दूसरी तैयारी करते हैं। तो ये मैंने एक कप घी लिया है और इसको हम ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे और इसमें फ़ौरन ही हम ऐड कर देते हैं बेसन जो हमने स्टेन करके रखा था। और इसको अब हम चलाना शुरू करते हैं। मेन काम इसका होता है इसमें चलाना। शुरू में ये थोड़ा हार्ड चलेगा और दो एक मिनट के बाद फिर ये हमारा सॉफ्ट होना शुरू हो जाएगा, लूज़ होना शुरू हो जाएगा, लेकिन शुरू में थोड़ा सा ये हार्ड चलता है। और देखिए इस तरह से इसको चलाते हम ज़रूर रहेंगे और इसे बिल्कुल चलाते रहेंगे, वरना ये लग जाएगा नीचे, एक जगह से ज़्यादा डार्क हो जाएगा, एक जगह से कम। तो इसलिए चलाना इसका बहुत ज़रूरी है। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा सा सॉफ्ट होने लगा है इस तरह से हमारा। और ये कलर भी देखिए इसका चेंज हो गया है और इसमें से हल्की हल्की खुशबू भी आनी शुरू हो गई है। अभी कम्प्लीटली नहीं आ रही है, बट थोड़ी थोड़ी शुरू हो गई है इसकी खुशबू आना। वैसे जब आपके हाथ थक जाएं तो आप घर में से किसी और को भी हेल्प के लिए बुला सकते हैं इसको चलाने के लिए, क्योंकि चलाना तो है ही और खाना भी सबने है, तो इसलिए किसी और की भी हेल्प की ज़रूरत होती है, तो आप किसी और को भी हेल्प के लिए बुलाएं। तो ये देखिए हमारा जो ये टेक्सचर है ये और सॉफ्ट होता जा रहा है। और अब इसमें टाइम आ गया है मावा मिलाने का। तो मैंने इसमें एक कप मावा लिया है और पूरा नाम मेज़रमेंट के साथ ही, तो इसी को भी हम इसमें ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इसमें। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से परफेक्ट इसको मिक्स करेंगे। और ये एक बहुत ही बेहतरीन मिठाई है, स्वीट है, आप इसको ज़रूर ट्राई करें। और बनाना बहुत ही इजी है, इसमें कुछ भी ज़्यादा चीज़ नहीं डालना है, कुछ ज़्यादा प्रोसीजर नहीं है। सिंपल वे में इसको भूनना है और बस चाशनी में के साथ इसको बनाना है। तो ये देखिए अच्छे से हमारा सारा मावा इसमें मिक्स होने लगा है, हो ही गया है सब, बस सब मिक्स हो गया है। और हम इसको एक मिनट तक और अच्छे से चला लेते हैं। देखिए इस तरह से हो गया है ये, ये देखिए एकदम दानेदार हो गया है। और अब हम और बस थोड़ा सा इसको चलाते हैं।
और इसमें अब परफेक्ट खुशबू आ रही है हमारी बेसन की और घी की जो मिक्स होके आती है वो एकदम बेहतरीन खुशबू आ रही है। और हम इसको साइड में रख देंगे, ये हमारा डन हो गया है। और हम तैयारी करते हैं चाशनी की। तो चाशनी के लिए ये मैंने दो कप शुगर ली है और एक कप मैंने इसमें पानी ऐड किया है। थोड़ा सा मैंने हरी इलायची थी, कूट ली थी, वो डाली है और थोड़ा सा कलर डाला है। और अब हम इसको पकाना शुरू करते हैं और जब तक हमारा इसमें तार नहीं बन जाता तब तक हम बनाएंगे। और तार बनने के लिए तकरीबन इसको दो तीन मिनट का टाइम लगता है। तो ये देखिए हमारा तार इसमें बन गया है। मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह का होता है। ये देखिए ये तार इसमें आ गया है और अब हमारी चाशनी तैयार है। और अब हम इसको गैस को कर देंगे ऑफ। ये देखिए एकदम परफेक्ट तार बना है इसमें हमारा। तो इस चाशनी को अब हम इस बेसन में मिला लेंगे और गैस कर लेंगे ऑन, हल्का बिल्कुल एकदम हल्का ऑन करेंगे। तो ये हमने इसमें चाशनी मिल, इसको मिला दिया है और अब हम इसे मिक्स करते हैं। तो इसको हल्के हल्के हम थोड़ा सा ये हार्ड हो गया था, जम गया था, मतलब हार्ड ऐसे नहीं हुआ था, जम गया था। तो इसको अब हम इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। अभी आप इसको देखिएगा। तो ये देखिए अच्छे से सब सॉफ्ट हो गया और हम इसको अच्छे से, बहुत अच्छे से मिक्स करते हैं। देखिए इसमें बेसन और चाशनी को, और गैस को हमको बिल्कुल लो फ्लेम पर रखना है, एकदम लो। ये देखिए कितना बेहतरीन हमारा टेक्सचर तैयार हुआ है, एकदम दानेदार है। और ये देखिए जो चाशनी हमारी बच गई थी पॉट में वो भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। तो ये देखिए एकदम जाली सी इसकी बन गई है अंदर। और अब हमारा बस तकरीबन ये तैयार ही है, मिक्स हो ही चुका है। ये देखिए बस ये देखिए कितना बेहतरीन हमारा ये टेक्सचर तैयार हुआ है। और ये जो बेसन था इसने भी घी भी रिलीज़ कर दिया है और एकदम परफेक्ट हमारा ये जो टेक्सचर है तो हो चुका है। और आपको एक चीज़ और बताती हूँ, देखिए मेरी पैन कितना क्लीन हो गया है। इस टेक्सचर ऐसा ही होना चाहिए जिससे जो हमारे साइड में लगा था वो सारा इसमें लग गया है, आ गया है और एकदम पॉट एकदम क्लीन है। That means कि ये अब एकदम परफेक्ट तैयार है। और अब हम इसको जमाने की तैयारी करते हैं। तो ये मैंने ट्रे ली है, ट्रे में थोड़ा सा मैंने घी लगा दिया है और अब ये टेक्सचर इसमें डाल के ये देखिए कितना स्मूथली इसमें आ गया है। ये कहीं भी पैन में नहीं लगा, कहीं चिपका नहीं है। तो अब हम इस तरह इसको इवन कर लेंगे। और बेहतरीन इवन करने का तरीका है कि थोड़ा सा ट्रे को हम हिला लेते हैं। तो ये ऊपर से थोड़ा सा इवन कर दिया और बाकी हम ट्रे को और थोड़ा सा हिला लेंगे ताकि ये बिल्कुल बराबर हो जाए सब इस तरह से।
और ये देखिए इवन हो गया और अब हम इसमें जो चाहें लगा सकते हैं। और ये घर की मिठाई है तो जितना चाहें इसको अच्छा कर लें। तो ये मैंने चांदी का वर्क लगा दिया है इसमें। हम ये चांदी का वर्क बहुत ही ईज़िली मार्केट में अवेलेबल है, आप इसको लगा सकते हैं। और इसके बाद हमने थोड़ा सा मैंने बादाम काट के रखे थे वो मैंने इसमें डाल दिया है। बाकी आप इसमें पिस्ता भी डाल सकते हैं, जो चाहे डाल सकते हैं। और इस तरह से हम इनको कट कर लेंगे हम। देखिए कट करने के लिए भी थोड़ा सा पेशेंस की ज़रूरत है, एकदम परफेक्टली कटेगी आपकी ये mohanthal sweet. देखिए पहले हम इस साइड से काट लेंगे तो इजी हो जाएगा हमें। और मैं आपको जैसे दिखाती हूँ, थोड़ा सा निशान लगा लें काटना काटना स्टार्ट करने से पहले इस तरह से। तो पहले वाले पीस में थोड़ा वो लगा निशान लगा लेंगे तो ये इजी हो जाएगा। तो इस तरह से काट लें इसको, सारे पीसेस आपके एकदम बराबर होंगे। तो ये देखिए अब हमारा ये भी पीसेस भी कट गए हैं और ये मैंने रख दिया था एक घंटे के लिए। तो ये ठंडा हो गया था और इस जम गया है, बट एक घंटे से थोड़ा ज़्यादा इसको चाहिए था, बट मैंने इसे एक घंटे में ही इसको कर लिया है, कट कर लिया है। तो देखिए एकदम हमारा परफेक्ट mohanthal sweet तैयार है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही लजीज बनी है हमारी ये mohanthal sweet. तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करें और आप लोग ज़रूर मुझे मैसेज करके बताएं कि आपको ये कैसी लगी। Thank you so much.